Good morning to everyone. Class कल के वीडियो एक्सप्लेनेशन में हमने हमारा जो टॉपिक स्टार्ट किया था that was chemical properties of organic compound. इसके बाद इस चैप्टर में हमारे जो टॉपिक बचा हुआ है इसमें नेक्स्ट टॉपिक है सम इम्पॉर्टेंट कार्बन कंपाउंड्स, यानी कि कुछ इंपॉर्टेंट हमें कार्बन कंपाउंड्स पढ़ने हैं। तो दो हैं हमारे सिलेबस में। First is ethyl alcohol that is ethanol. इसका फॉर्मूला होता है C two H five O H and structure इस तरह से हम बना सकते हैं C S three C H two O H. अगर आप इसकी I P S C naming करेंगे तो दो कार्बन है सिंगल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं, तो एथ सिंगल बॉन्ड की वजह से एन और फर्स्ट पोजीशन पे ही ओ एच ग्रुप जुड़ा हुआ है तो ऑल, तो ये एथेनॉल होता है हमारा इसका I P S C name. Ethanol जो होता है ये हमारी अल्कोहल फैमिली का सेकंड मेंबर होता है। तो फॉर सपोज अगर हमें इसका फर्स्ट मेंबर बनाना होगा तो वो होता है C S three O H, simple C S three O H. और इसकी नेमिंग अगर हम करेंगे, एक कार्बन है मेथ, सिंगल बॉन्ड है एन, ओ एच के लिए ऑल, तो ये फर्स्ट मेंबर होता है अल्कोहल फैमिली का मेथनॉल। इसी में जब एक और हम C H two group add कर देते हैं तो ये बन जाता है एथेनॉल। इसमें इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की अगर हम बात करें तो सबसे पहली फिजिकल प्रॉपर्टी ये जो एथेनॉल होता है, इथाइल अल्कोहल जो होता है, ये कलरलेस होता है, नेचर में वॉल्टाइल लिक्विड। एक वर्ड आपको आ, दिखेगा दैट इज वॉलेटाइल लिक्विड। तो वॉलेटाइल लिक्विड्स ऐसे लिक्विड्स होते हैं जो क्या हो जाते हैं, इवेपोरेट हो जाते हैं। फॉर सपोज कि अगर आप इसको ओपन वेसल में, ऐसे खुले बर्तन में यहाँ पर इथाइल अल्कोहल को फिल करके रख दोगे तो थोड़ी देर में जो अल्कोहल है पूरा क्या हो जाएगा, इवेपोरेट हो जाएगा। तो ऐसे जितने भी लिक्विड्स होते हैं जो इनमें इवेपोरेट होने की टेंडेंसी होती है वो हमारे वॉल्टाइल लिक्विड्स होते हैं। और ये भी कह सकते हैं इसमें कि रूम टेम्परेचर पे अगर हम इसे रख दें तो इसका इवेपोरेशन बहुत तेज़ी से होता है। एंड इसकी जो स्मेल होती है प्लीजेंट स्मेल होती है। प्लीजेंट का मतलब इसको जब स्मेल करते हैं तो ये खुशबू देती है हमें या खुशी देती है, प्लीजेंट स्मेल कहा जाता है। एंड टेस्ट इसका जो होता है ये बर्निंग होता है, मतलब अगर आप इसको टेस्ट करेंगे एथाइल अल्कोहल को तो ये गले को, जीभ को, सबको जला देता है। जलाने का मतलब वो आग से जलने वाला जलाना नहीं है, जैसे मिर्चा वगैरह खाते हैं तो उसमें जो तीखापन होता है वैसा ही तीखापन जो है वो एथाइल अल्कोहल में होता है। एंड इसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है, क्योंकि ये एक वॉल्टाइल लिक्विड है, इसका बॉइलिंग पॉइंट जो होता है ये वाटर से कम होता है। इसका बॉइलिंग पॉइंट होता है 78 डिग्री सेल्सियस, या केल्विन में अगर हम बात करेंगे तो 351 केल्विन।
फिर इसकी सॉल्युबिलिटी की बात करें, मतलब जो इथाइल अल्कोहल है ये वाटर में सॉल्युबल होता है या इनसॉल्युबल होता है, तो इथाइल अल्कोहल को हम वाटर में किसी भी रेशियो में, आ, किसी भी रेशियो का मतलब कि आप एक लीटर पानी ले लो, आधा लीटर अल्कोहल, कुछ भी आप ले लो, कुछ भी परसेंटेज ले लो दोनों का, किसी भी रेशियो में ये वाटर में क्या हो जाता है, मिसिबल होता है, यानी कि डिजॉल्व हो जाता है। देन इसके बाद फोर्थ है जो इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी है कि 95% C two H five O H and five percent H two O, इनका जो ये मिक्सचर होता है इसे हम स्प्रिट के फॉर्म में, सुना होगा आपने, स्प्रिट लैम्प्स आते हैं या मार्केट में जो स्पिरिट्स वगैरह अवेलेबल रहते हैं, तो यही 95% इथाइल अल्कोहल और 5% वाटर का मिक्सचर होते हैं, इसे रेक्टिफाइड स्पिरिट कहा जाता है। और जो 100% प्योर अल्कोहल होता है इसको हम लोग एब्सोल्यूट अल्कोहल कहते हैं। ये बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। एब्सोल्यूट अल्कोहल जो है ये 100% अल्कोहल होता है। और इसका जो नेचर होता है ये न्यूट्रल नेचर का होता है। न्यूट्रल का मतलब जो इथाइल अल्कोहल होता है ये ना तो एसिडिक है ना ही बेसिक है, क्योंकि कुछ लोगों को ये लगता है क्योंकि इसमें OH ग्रुप है तो इस वजह से ये क्या कर सकता है, बेसिक करेक्टर शो कर सकता है, बट ऐसा नहीं होता है, क्योंकि ये अपने OH ग्रुप को रिलीज़ नहीं करता। बेस वो होते हैं जैसे KOH क्या है, इसको जब आप वाटर में ऐड करोगे तो ये K प्लस और OH माइनस में ब्रेक हो जाएगा, बट इथाइल अल्कोहल के साथ ऐसा नहीं होता। इसको जब हम वाटर में मिक्स करते हैं तो ये OH ion, OH ions जो हाइड्रोक्साइड आयंस हैं इन्हें रिलीज नहीं करता है, इस वजह से ये ना तो बेसिक होता है ना ही एसिडिक होता है। एंड लास्ट इसकी जो प्रॉपर्टी है कि ये हाईली इन्फ्लेमेबल लिक्विड है। इन्फ्लेमेबल का मतलब अभी मैंने आपको बताया था कि जो रेक्टिफाइड स्पिरिट होता है उसे हम लैंप में, लैंप वगैरह जलाने में यूज़ करते हैं, तो ये इन्फ्लेमेबल है, यानी कि इससे हम इस अल्कोहल की हेल्प से हम किसी भी चीज़ को जला सकते हैं और ये जलाने के काम आता है, तो ये इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेबल लिक्विड होता है। ये इसकी कुछ इंपॉर्टेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज़ थी। इसके बाद आते हैं इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ में। तो पहली जो इसकी केमिकल प्रॉपर्टी है वो है कंबशन। कल हम लोगों ने पढ़ी भी थी कल के एक्सप्लेनेशन में कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं इनके कंबशन का मतलब होता है कि ऑक्सीजन से हम इसकी क्या कराते हैं, रिएक्शन कराते हैं। तो यहाँ पर इथाइल अल्कोहल है, जैसे for suppose C S three C S two O H, ये जब ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगा मीन्स इसका जब हम कंबशन कराएंगे तो ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या बनाते थे, ऑर्गेनिक कंपाउंड का जब कंबशन होता है तो ये बनाते हैं carbon dioxide, water, heat and energy. आप अगर इस रिएक्शन को बैलेंस करने जाएंगे तो यहाँ पे देखिए एक दो दो कार्बन है, तो ये टू सी ओ टू हो जाएगा। इसके बाद ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए यहाँ पर ये थ्री एच टू ओ, तो टोटल ऑक्सीजन कितना हो गया, टू टू ज़ा फोर थ्री सेवन, यहाँ एक ऑक्सीजन है तो ये थ्री ओ टू, ये बैलेंस रिएक्शन है। और क्योंकि कंबशन में, कंबशन की वजह से जो अल्कोहल है वो हीट और लाइट एनर्जी प्रोड्यूस करता है, अपनी इस प्रॉपर्टी की वजह से ही हम इथेनॉल, जो इथाइल अल्कोहल है इसे एज अ फ्यूल भी यूज़ करते हैं। और एक ये जो है एक क्लीन फ्यूल होता है, क्योंकि इसको जब हम जलाते हैं तो कोई भी हार्मफुल गैस जो है वो प्रोड्यूस नहीं होती है। अब ये मत सोचिएगा कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये हमारे लिए हार्मफुल होती है। कार्बन डाइऑक्साइड अगर इसका कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाए हमारे एटमॉस्फेयर में तो ये हार्मफुल है, अदरवाइज कार्बन डाइऑक्साइड हमारे लिए यूजफुल है, क्योंकि प्लांट इसी की हेल्प से जो है फूड प्रिपेयर करते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड अगर हेल्दी अमाउंट में नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा अमाउंट में नहीं प्रेजेंट है तो वो हार्मफुल नहीं होती। इसीलिए एथाइल अल्कोहल का जो कंबशन है उसकी वजह से ऐसी कोई हार्मफुल गैस प्रोड्यूस नहीं होती है। That's why it is it is a clean fuel, और हम इसे फ्यूल के फॉर्म में यूज़ करते हैं। इसके अलावा इसकी जो सेकंड प्रॉपर्टी है, तो कल हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी हम लोगों ने, ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन में क्या बताया था मैंने कि यहाँ पर जो हमारा ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल से रिएक्शन ना करके नीसेंट ऑक्सीजन इससे रिएक्शन करता है। तो जब हम इथाइल अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं, formula C S three C H two H, इसकी रिएक्शन नीसेंट ऑक्सीजन से कराते हैं। क्या होता है नीसेंट ऑक्सीजन, अगर नहीं पता है तो कल का एक्सप्लेनेशन देखिए। एंड ऑक्सीडेशन हमेशा किसी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की प्रेजेंस में होता है। तो यहाँ पर जो हम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेते हैं वो होता है एल्कलाइन KMnO4, या फिर दूसरा कौन सा होता है acidic K two C R two O seven. इन दोनों के बारे में भी मैंने कल के एक्सप्लेनेशन में आपको बताया है। तो जब अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं तो ये जो है ये एल्डिहाइड बना लेता है, C H three C H O, यहाँ पर एल्डिहाइड बना लेता है, वाटर जो है वो निकल जाता है। और ये इस एल्डिहाइड का नाम अगर आप रखेंगे तो ये आ जाएगा, दो कार्बन है एथ, सिंगल बॉन्ड है एन, सी एच ओ की नेमिंग होती है अल, तो ये इथेनॉल जो है वो एथेनॉल में कन्वर्ट हो जाता है। इसी रिएक्शन को अगर आप कंटिन्यू कर दो, फॉर सपोज ये जो इथेनॉल है C H three C H O, आप इसका फिर से ऑक्सीडेशन करा दो, सेम प्रेजेंस रहेगी यहाँ पर अल्कोहल एल्कलाइन KMnO4 या acidic K two C R two O seven की, और जब आप इसे हीट करोगे तो एल्डिहाइड जो है इसका जब ऑक्सीडेशन होता है तो ये यहाँ पर C H three C O O H, इसकी नेमिंग करेंगे तो दो कार्बन है तो एथ, सिंगल बॉन्ड से जुड़े हैं तो एन, और कार्बोक्सिलिक एसिड है तो ओइक एसिड, तो ये हो जाता है एथेनोइक एसिड। यानी जब हम इथाइल अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं तो पहले एल्डिहाइड बनता है एसिटल्डिहाइड जिसका नाम है इथेनल, और फिर इथेनल का ऑक्सीडेशन करते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की प्रेजेंस में तो बनता है एथेनोइक एसिड। यहाँ पर साथ में जो है वाटर भी रिलीज होता है।
तो इसी रिएक्शन को अगर हम डायरेक्ट कराना चाहते हैं, फॉर सपोज कि हम एथाइल अल्कोहल से सीधे एथेनोइक एसिड बनाना चाहते हैं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, दो नीसेंट ऑक्सीजन लेने पड़ेंगे। देखिए कैसे, तो यहाँ पर हमने एथाइल अल्कोहल की रिएक्शन दो नीसेंट ऑक्सीजन से कराई, तो एक तो यहाँ पर एच टू ओ का मॉलिक्यूल निकल जाएगा और दूसरा हमारा बनेगा C H three C O H. ये डायरेक्ट रिएक्शन जो है हम करा सकते हैं। और यहाँ पर ये जो अल्कलाइन के एम एन ओ फोर है, acidic K two C R two O seven है, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं, मतलब इनकी वजह से ही यहाँ पर एथाइल अल्कोहल का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। कौन कर रहा है, नीसेंट ऑक्सीजन। तो ये था हमारा oxidation of ethyl alcohol. Products ज़रूर याद रखिएगा क्योंकि जो रिएक्शंस हैं इस चैप्टर से वो बेटा पूछी जाएंगी, और बैलेंस्ड रिएक्शन जो है वो याद रखिएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट रिएक्शन है that is reaction with sodium metal. तो सोडियम मेटल हमको पता है कि ये बहुत रिएक्टिव मेटल होता है। ये मतलब जब अल्कोहल से यहाँ पे एथाइल अल्कोहल से रिएक्शन करने आता है C H three C H two O H से जब ये रिएक्शन करता है सोडियम, तो ये क्या करता है, यहाँ हाइड्रोजन गैस लिबरेट कर देता है और जो इस एच की जगह पर ये खुद आ जाता है और यहाँ पर बना लेता है C two H five O N A और इसका नाम पड़ जाता है सोडियम एथॉक्साइड। तो ये बन जाता है, बैलेंस करने जाएंगे अगर तो देखिए यहाँ पर दो हाइड्रोजन लिबरेट हो रहे हैं, तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, दो एथाइल अल्कोहल लेने पड़ेंगे, तो यहाँ पर दो सोडियम एथॉक्साइड बनेंगे, तो यहाँ पर टू एन ए। ये हमारी इसकी बैलेंस्ड रिएक्शन है। इसके बाद इसमें जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है, मतलब नेक्स्ट जो रिएक्शन है वो है डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन का मतलब क्या होता है कि अगर किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड से हम अगर वाटर निकाल दें तो उसका डिहाइड्रेशन। जैसे आपने सुना होगा कि बॉडी डिहाइड्रेट हो गई। बॉडी डिहाइड्रेट होने का मतलब कि बॉडी में क्या होता है, पानी की कमी हो जाती है। तो डिहाइड्रेशन का मतलब है कि इथाइल अल्कोहल में हम क्या करें, जो वाटर है वो निकाल दें। अभी वाटर निकलेगा कैसे, तो जिस तरह से ऑक्सीडेशन के लिए हमें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की ज़रूरत होती है, ठीक वैसे ही डिहाइड्रेशन के लिए हमें एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट की ज़रूरत होती है और हमें अपना हमारे सब्सटेंस को क्या करना पड़ता है, हीट करना पड़ता है। तो जो डिहाइड्रेटिंग एजेंट हम यहाँ यूज़ करने वाले हैं वो है concentrate H two S O four. ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग डिहाइड्रेटिंग एजेंट की तरह बिहेव करता है और जो टेम्परेचर हम यहाँ रखेंगे वो है फोर फोर थ्री केल्विन। तो यहाँ से हमें क्या करना है, वाटर निकाल देना है। तो देखिए वाटर जब निकल जाएगा तो क्या बनेगा, C H two double bond C H two. कैसे निकलेगा वो भी देख लीजिए। यहाँ पर ये फॉर सपोज ये सी एच थ्री है, ये C H two O H है, C H three C H two O H. तो वाटर निकलने के लिए इधर वाले कार्बन से हाइड्रोजन निकलता है और इधर वाले कार्बन से ओ एच निकलता है। तो ये एच और ओ एच मिल करके क्या बनाते हैं, देखिए एच टू ओ, तो वो एच टू ओ यहाँ पर निकल गया, ठीक है। अब जब इस कार्बन ने इस हाइड्रोजन से बॉन्ड ब्रेक कर दिया और इस कार्बन ने इस ऑक्सीजन से, तो इन दोनों का एक एक बॉन्ड खाली हो गया, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, एक बॉन्ड बन जाएगा। तो यहाँ पर क्या बन गया, सी एच टू, देखिए ये बचा सी एच टू और ये बचा सी एच टू, इन दोनों के बीच एक नया बॉन्ड बन जाएगा जो यहाँ खाली होगा, तो ये बन गया C H two double bond C H two. तो जब हम मिथाइल अल्कोहल का डिहाइड्रेशन करते हैं तो क्या मिलता है हमें, C H two double bond C H two. इसका नाम क्या है, दो कार्बन है एथ, डबल बॉन्ड से जुड़े हैं तो इन, एथीन। इसका दूसरा नाम एथिलीन होता है और साथ में वाटर जो है वो निकल जाता है। इसके बाद इसमें जो नेक्स्ट रिएक्शन आती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन। वैसे तो अभी तक जितनी आपको रिएक्शन पढ़ाई गई है सारी की सारी इंपॉर्टेंट है, बट अब जो रिएक्शन पढ़ाई जा रही है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। रिएक्शन का नाम है ईस्ट्रीफिकेशन। ईस्ट्रीफिकेशन एक ऐसी रिएक्शन होती है जिसमें जो इथाइल अल्कोहल है वो एक दूसरे ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ रिएक्शन करके एक नई प्रॉपर्टीज, एक डिफरेंट प्रॉपर्टीज वाला कंपाउंड बनाता है और वो कंपाउंड होता है हमारा ईस्टर। जिस तरह से आपको alcohol, aldehyde, ketone, carboxylic acid, ether, ये सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बताए गए हैं, ठीक ऐसे ही एक हमारा ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है ईस्टर, जो जब आप हायर क्लासेस में मतलब नेक्स्ट ईयर जब जाओगे तो इसके बारे में बताया जाएगा। ईस्टर का जो स्ट्रक्चर होता है, मतलब इस, इसके फंक्शनल ग्रुप का जो स्ट्रक्चर होता है वो होता है सी ओ ओ आर। इस तरह से जो सी ओ ग्रुप होता है इसके दोनों तरफ एल्किल ग्रुप लगे होते हैं, इसे ही ईस्टर कहते हैं। तो अल्कोहल जब एथेनोइक एसिड, जिसे हम एसिटिक एसिड भी कहते हैं, जो हमारे सिलेबस में दूसरा हमारा टॉपिक है, तो जब हमारा इथेनॉल इथेनोइक एसिड से रिएक्शन करता है कंसंट्रेट एच टू एस ओ four की प्रेजेंस में, तो वहाँ से क्या होता है, वाटर निकल जाता है, क्योंकि कंसंट्रेट एच टू एस ओ four क्या है, एक अच्छा डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, तो वाटर निकाल देता है इन दोनों मॉलिक्यूल से और क्या बना देता है, ईस्टर बना देता है। और इस रिएक्शन को इसीलिए ईस्ट्रीफिकेशन कहा जाता है। देखिए ध्यान से क्या होगा रिएक्शन में, ये मैंने यहाँ पर लिख लिया C S three C O H यानी एथेनोइक एसिड है, और ये लिख लिया C S three C H two H, उल्टा लिख दिया बस इथाइल अल्कोहल का फॉर्मूला, क्यों, ताकि वाटर निकाल के बता सकें। तो ये दोनों जब आपस में रिएक्शन करते हैं तो इधर से एच और इधर से ओ एच, देखिए ध्यान से, ये इस तरह से वाटर जो है वो निकल जाता है। और जब यहाँ से वाटर निकल जाएगा तो देखिए बनेगा क्या, बन जाएगा C S three C O O C H two C H three और C H two C H three को हम क्या लिख सकते हैं? C H three C H two जो होता है सी टू एच फाइव होता है। तो जो मेन प्रोडक्ट यहाँ पे बनेगा वो ये इस तरह से लिखा जाता है C H three C O O C two H five. ये हमारा देखिए ईस्टर ग्रुप आ गया बीच में सी ओ, इसमें एक तरफ मेथिल ग्रुप जुड़ा हुआ है, दूसरी तरफ इसमें एथिल ग्रुप जुड़ा हुआ है। साथ में यहाँ पर जो प्रेजेंस रहती है वो रहती है concentrate H two S O four की। तो ये कुछ नहीं है रिएक्शन का, ये, ये मेन रिएक्शन है हमारी। एसिटिक एसिड यानी एथनोइक एसिड एथाइल अल्कोहल से रिएक्शन कर रहा है concentrate H two S O four की प्रेजेंस में। तो यहाँ से वाटर जो है वो निकल जाता है और बन जाता है ईस्टर। इसका नाम क्या होता है? इसका नाम होता है एथाइल एथेनोएट। ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, पूछा आता है what is esterification reaction. तो when an alcohol react with ethanoic acid in presence of concentrate H two S O four then it will lose one water molecule and convert into a sweet smelling compound that is ester. ये जो ईस्टर होता है ये एक स्वीट स्मेलिंग कंपाउंड, मतलब कि अगर आप लेबोरेटरी में इसको देखोगे, बनाओगे जा करके, तो थोड़ा सा ऐसा टेस्ट ट्यूब में आपने एथाइल अल्कोहल लिया, फिर उसमें कंसनट्रेट एच टू एस ओ फोर डाला, फिर उसमें एथेनोइक एसिड डाल दिया और इसको हीट कर दिया। जब इसको थोड़ा सा हीट करोगे तो थोड़ी देर बाद आपको उस टेस्ट ट्यूब में से स्वीट स्मेल, मतलब खुशबू जो है फलों की जैसे खुशबू होती है वैसी स्मेल जो है वो आने लगेगी। तो इससे कंफर्म हो जाएगा कि आपका ईस्टर जो है वो बन गया। इसके बाद इसमें जो नेक्स्ट रिएक्शन है वो है हैलोफॉर्म रिएक्शन। हैलोफॉर्म रिएक्शन का मतलब होता है कि जब किसी रिएक्शन में हम हैलोजन से रिएक्शन करते हैं या कोई ऐसा कंपाउंड बनाते हैं जिसमें हैलोजन प्रेजेंट हो। हैलोजन क्या होते हैं? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये हमारे हैलोजन होते हैं। तो यहाँ पर हम अपने एथाइल अल्कोहल की जो रिएक्शन है वो किससे कराने जा रहे हैं? वो हम कराने जा रहे हैं एक हैलोजन से। तो देखिए क्या रिएक्शन होती है, C H three C H two O H, इसकी रिएक्शन हम आयोडीन से कराने जा रहे हैं यहाँ पे, और किसकी प्रेजेंस में होती है? सोडियम हाइड्रोक्साइड की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है। तो यहाँ पर बनता क्या है, ध्यान दीजिएगा, सी एच आई थ्री, ये इसका नाम अभी मैं बताऊंगा आपको वैसे, और ये साथ में निकलता है यहाँ पर सोडियम आयोडाइड निकलता है and H C O O N A निकलता है एंड बनता है वाटर। मैं एक एक करके नाम बताता हूँ। सबसे पहले ये है हमारा आइडोफॉर्म, इसका कॉमन नेम तो आइडोफॉर्म है, बट अगर आप इसकी आईयूपीएसी नेमिंग करोगे जाके तो ये स्ट्रक्चर होता है सी एच आई थ्री का। सी से एक तरफ हाइड्रोजन और बाकी तरफ क्या जुड़े हैं, तीन आयोडीन जुड़े हैं, तीन हेलोजन ग्रुप, मतलब तीन सब्सटीट्यूएंट ग्रुप हैं। तो इसकी नेमिंग जो होती है वो होती है one comma one comma one tri iodo methane.
क्योंकि एक कार्बन है तो मेथ, सिंगल बॉन्ड है तो एन मीथेन, और क्योंकि ये जो हेलोजन एटम्स होते हैं सब्सटीट्यूएंट ग्रुप होते हैं, इन्हें हम प्रीफिक्स बनाते हैं, इनकी नेमिंग पहले होती है, तो ये एक ही कार्बन से जुड़े हैं तो one comma one comma one tri iodo methane, ये इसकी आईयूपीएसी नेमिंग है। वैसे इसका कॉमन नेम क्या है, आइडोफॉर्म, इसीलिए इस रिएक्शन को हेलोफॉर्म रिएक्शन कहते हैं। जैसे फॉर सपोज यहाँ पर अगर क्लोरीन जुड़ा होता तो इसको क्लोरोफॉर्म कहते हैं, ब्रोमीन जुड़ा होता तो ब्रोमोफॉर्म कहते हैं, बट मेनली ये रिएक्शन जो है आयोडीन और क्लोरीन ही देते हैं। तो आयोडोफॉर्म बना सकते हैं, और यहाँ पर क्लोरीन ले लें अगर आयोडीन की जगह तो क्लोरोफॉर्म बन जाएगा। उसका फॉर्मूला होता है C H C L three. आपने सुना भी होगा क्लोरोफॉर्म के बारे में, एक एनेस्थेटिक एजेंट होता है, मतलब किसी को अगर उसमें स्मेल करा दें तो बेहोश हो जाता है इंसान। इसका फॉर्मूला तो सोडियम आयोडाइड है, ये वाटर है, और इसका नेम होता है सोडियम फॉर्मेट। एक्चुअली में H C O O minus जो होता है ये फॉर्मेट आयन होता है, तो इसमें आगे जब हम सोडियम लगा देते हैं तो ये बन जाता है सोडियम फॉर्मेट। तो ये थी हेलोफॉर्म रिएक्शन। इसको बैलेंस कर लीजिएगा, यहाँ पर हो जाएगा four I two six N A O H, तो ये बन जाएगा five sodium iodide and five H two O. फिर मैं कहूँगा कि जब इसी रिएक्शन में, पूरी रिएक्शन में यहाँ पर आयोडीन की जगह जब आप क्लोरीन ले लेंगे तो बस यहाँ पर आई की जगह सी एल आ जाएगा और ये बन जाएगा क्लोरोफॉर्म, यानी आयोडोफॉर्म से क्या बन जाएगा, क्लोरोफॉर्म। इसके बाद इसमें एक रिएक्शन और होती है, आ, उसको हम डीहाइड्रोजनेशन रिएक्शन कहते हैं। केमिस्ट्री में डी वर्ड जब लगता है तो उसका मतलब होता है हटना, और हाइड्रोजनेशन का मतलब हाइड्रोजन का हटना। अगर मैं कहूँ कि हाइड्रोजनेशन कराना है तो मतलब हाइड्रोजन को जोड़ना है, लेकिन अगर मैं कहूँ डीहाइड्रोजनेशन कराना है तो इसका मतलब है कि हाइड्रोजन को हटाना है। तो यहाँ पर जो एथाइल अल्कोहल है C S three C H two O H, इसको जब हम हीट करते हैं किसकी प्रेजेंस में, हॉट कॉपर की प्रेजेंस में थ्री हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे, तो इसमें से हाइड्रोजन जो है वो निकल जाती है, एच टू निकल जाता है और बनता है acetaldehyde, that is C H three C H O. Reaction है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बट इसे लर्न कर लीजिएगा। इसी के साथ केमिकल प्रॉपर्टी जो है एथाइल अल्कोहल की खत्म होती है। And now our next topic is uses of ethyl alcohol. तो एथाइल अल्कोहल के बहुत सारे यूजेस हैं, बुक में दिए हुए हैं, मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट बता देता हूँ। जैसे एथाइल अल्कोहल का जो यूज़ है वो ऑयल वगैरह में और परफ्यूम में, कॉस्मेटिक्स में, इन सब में किया जाता है। और स्प्रिट का यूज़ मैंने बताया था कि जो एथाइल अल्कोहल से स्प्रिट बनता है उसको हम जलाने के लिए यूज़ करते हैं। इसके अलावा एथाइल अल्कोहल जो है ये अल्कोहलिक बेवरेजेस बनाने में, अल्कोहलिक ड्रिंक्स जैसे वाइन है, विस्की है, ये सब बनाने में भी इसका यूज़ किया जाता है। एक बहुत इम्पॉर्टेंट सब्सटेंस होता है, टिंचर आयोडीन कहते हैं इसे, और ये एंटीसेप्टिक के फॉर्म में यूज़ होता है। और इसे बनाने के लिए हम जो रेक्टिफाइड स्प्रिट होता है हमारा और आयोडीन, रेक्टिफाइड स्प्रिट क्या था, ethyl alcohol 95 percent C two H five O H और 5% वाटर, इनका जो मिक्सचर होता है वो रेक्टिफाइड स्प्रिट होता है। तो हमने रेक्टिफाइड स्प्रिट बनाया और उसमें क्या डाल दिया, आयोडीन डाल दिया। तो जो सॉल्यूशन मिलेगा उसको टिंचर आयोडीन कहते हैं और इसका यूज़ जो है वो एंटीसेप्टिक के फॉर्म में किया जाता है। तो ये इसके कुछ इंपॉर्टेंट यूजेस हैं। एंड इसी में मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो इथाइल अल्कोहल है, इसमें एक इथाइल अल्कोहल आता है, कभी-कभी पूछ लेते हैं, denatured, denatured ethyl alcohol. Denatured word का मतलब होता है कि जो चीज़ नेचुरली जिस फॉर्म में होती है उसके उस फॉर्म को चेंज कर देना, डीनेचर्ड मतलब उसके फॉर्म को बदल देना, नेचुरली जिस तरह से वो कर है। तो इसमें क्या होता है, क्योंकि अभी मैंने आपको एक यूज़ बताया था कि इथाइल अल्कोहल जो है वो अल्कोहलिक ड्रिंक्स बनाने में, जैसे वाइन वगैरह बनाने में यूज़ किया जाता है। तो कुछ लोग क्या करते हैं, इसको इलीगली बेचना चालू कर देते हैं। जो मतलब जो हमारी बेवरेजेस इंडस्ट्रीज़ हैं उनको इलीगली इसको सप्लाई करते हैं, क्योंकि ये सब गवर्नमेंट के टैक्स के अंडर में आता है। तो उससे बचने के लिए कुछ लोग क्या करते हैं, इथाइल अल्कोहल को इलीगली बेचते हैं। तो ऐसा ना होने पाए तो गवर्नमेंट जब इथाइल अल्कोहल को लेबोरेटरी पर्पज़ से बेचती है, मतलब कि लैब्स में बेचती है, फॉर सपोज साइंटिफिक पर्पज़ से बेच रही है या स्प्रिट बनाने के लिए भेज रही है, तो लोग उसका गलत यूज़ ना कर लें इलीगली। इसके लिए गवर्नमेंट क्या करती है, मतलब साइंटिस्ट क्या करते हैं, इथाइल अल्कोहल में एक छोटा सा क्रिस्टल का टुकड़ा कॉपर सल्फेट का या फिर मिथाइल अल्कोहल जिसको मेथनॉल कहते हैं, या पिरिडीन, मतलब कि आ, कुछ ये कुछ पॉइजनस सब्सटेंस होते हैं। जैसे इथाइल अल्कोहल तो सेफ है ड्रिंक करने के लिए, अगर प्योर इथाइल अल्कोहल है तो सेफ है, बट जो मिथाइल अल्कोहल होता है वो थोड़ा सा पॉइजनस होता है। इसी तरह से पिरिडीन एक कंपाउंड होता है वो भी पॉइजनस होता है, और कॉपर सल्फेट फॉर्मूला आप जानते हैं सी यू एस ओ फोर, ये भी। तो करते क्या है, गवर्नमेंट क्या करती है कि इथाइल अल्कोहल में थोड़ा सा ये कंपाउंड मिला देती है, जिससे कि जो इथाइल अल्कोहल है वो भी पॉइजनस हो जाता है। और इसका यूज़ केवल फिर हम लेबोरेटरी या जिस पर्पज़ से कर रहे हैं बस उसी पर्पज़ से कर सकते हैं, फिर इसे बेवरेज इंडस्ट्री में नहीं करते हैं यूज़, क्योंकि इथाइल अल्कोहल जो है बहुत सस्ता आता है। बट बेवरेजेस इंडस्ट्री में जब इसको हम मिक्स कर देते हैं अलग-अलग अमाउंट में, तो उसकी जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अगर हम इलीगली सप्लाई करेंगे तो जो कंपनीज़ हैं वो प्रॉफिट भी बहुत ज़्यादा उन्हें होगा, एंड कुछ लोग जो ऐसे डायरेक्टली जो है वो ड्रिंक करना स्टार्ट कर देते हैं, जो कि और ख़राब होता है। तो ऐसा ना हो, इसके लिए ही इथाइल अल्कोहल में हम थोड़ा सा पॉइजन जैसा सब्सटेंस मिला देते हैं, जैसे कॉपर सल्फेट, पिराडिन या मेथनॉल, तो वो जो अल्कोहल है वो फिर अनफिट हो जाता है ड्रिंकिंग के लिए, और ऐसे अल्कोहल को हम डीनेचर्ड एथेनॉल या डीनेचर्ड इथाइल अल्कोहल कहते हैं। इसी के साथ हमारा इथाइल अल्कोहल का जो टॉपिक है वो ख़त्म होता है।
अब नेक्स्ट टर्न पे हम स्टार्ट करेंगे हमारा C S three C O O H यानी इथनाइक एथनोइक एसिड, इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़, इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ एंड देन इसके बाद सोप एंड डिटर्जेंट करके एक टॉपिक है वो, एंड आपका सिलेबस खत्म। तो यहाँ तक जो भी आपको आज पढ़ाया गया इसमें अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है या कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। एंड इसके अलावा आई पी एस सी वगैरह की प्रैक्टिस करते रहिए एंड अपने एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करते रहिए। Okay class, thank you.